हेलो एवरीवन, आप देख सकते हो मैंने राइट किया है how to create shortcut of any software. जी हाँ, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि किसी भी सॉफ्टवेयर का, यानी सॉफ्टवेयर मतलब क्या, किसी भी सॉफ्टवेयर का शॉर्टकट की कैसे बना सकते हो और उनको कीबोर्ड के कुछ ही कीज की मदद से कैसे स्टार्ट कर सकते हो। जी हाँ, आपको रन से चालू करने की ज़रूरत नहीं है या फिर स्टार्ट पे भी क्लिक करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। केवल आप कीबोर्ड में से अपनी कुछ बटन को यहाँ पे प्रेस करोगे और आपका कोई भी सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में होगा उसको आप कैसे स्टार्ट कर सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। सो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा, डेफिनेटली आप समझ जाओगे कि कैसे आप अपने किसी भी सॉफ्टवेयर के लिए शॉर्टकट की को बना सकते हो। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, ध्यान दीजिए, मैंने डेस्कटॉप पे नोटपैड का यहाँ पे देख सकते हो फाइल एक यहाँ पे रखा हुआ है। बस अगर मुझे अभी नोटपैड की अगर शॉर्टकट की बनानी है कि मुझे नोटपैड चालू करना है शॉर्टकट की के मदद से, तो ठीक इसके ऊपर राइट बटन को क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना है। केवल जैसे ही प्रॉपर्टीज पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए लिखा मिला है शॉर्टकट की और लिखा है नन। बस इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है इसमें और अपने कीबोर्ड में से कीबोर्ड या अल्ट में से कोई भी एक बटन ऐसे प्रेस करिएगा। जैसे ही आप प्रेस करोगे देखोगे कंट्रोल अल्ट लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। अब आप यहाँ पे नोटपैड के लिए कोई भी एक कैरेक्टर यहाँ पे यूज कर दो। जैसे फॉर एग्जांपल नोटपैड एन से स्टार्ट होता है तो मैंने यहाँ पे एन को राइट कर दिया। ये देखिए क्या शॉर्टकट बन गया, कंट्रोल अल्ट प्लस एन। अगर मैं अब इसे अप्लाई कर देता हूँ यहाँ पे और इसके बाद ओके वाले बटन पे क्लिक करूँगा तो इसकी शॉर्टकट यानी कि इस नोटपैड की शॉर्टकट क्या बन जाएगी, केवल कंट्रोल अल्ट के साथ एन। अब देखो मैं अपने कीबोर्ड में से कंट्रोल को दबा दिया हूँ, अल्ट को दबा रहा हूँ, अब एक बार एन को दबाऊंगा। जैसे मैंने ये प्रेस किया होगा, ये देखिए नोटपैड स्टार्ट हो गया आपके सामने। ये देखिए खुल गया कि नहीं। इसका मतलब मैं जितनी बार प्रेस करूँगा उतनी बार नोटपैड आपका यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए फिर दबाऊंगा कंट्रोल अल्ट प्लस एन, देखो तो फिर से आपको यहाँ पे सामने यहाँ पे देख सकते हो, फिर यहाँ पे ओपन हो चुका है। ठीक है, तो आपने कैसे यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने नोटपैड के लिए शॉर्टकट बनाया। सपोज दैट कि स्टार्ट से किसी प्रोग्राम को बनाना है तो आप क्या करोगे, स्टार्ट पे करोगे क्लिक यहाँ पे और ठीक उस सॉफ्टवेयर का नाम लिख दो जिसका आप बनाना चाहते हो शॉर्टकट। तो मैंने राइट किया है एम एस पेंट के लिए, तो देख सकते हो एम एस पेंट यहाँ पे आ चुका है। राइट क्लिक करूँगा इसके ऊपर, जाऊँगा ओपन फाइल लोकेशन वाले इस ऑप्शन पे और जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो पेंट का जो फाइल लोकेशन है वो खुल चुका है। ठीक, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो देखोगे इसका भी शॉर्टकट्स वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आपको इसमें क्लिक करना है और कंट्रोल दबाना है और इसके साथ पेंट के लिए आप क्या यूज कर सकते हो, जैसे कि मैंने पी लगा दिया। पी क्यों? क्योंकि पी फॉर पेंट होता है, तो मैंने यहाँ पे ले लिया कंट्रोल अल्ट प्लस पी। बस इतना करने के बाद अप्लाई कर दूंगा और इसके बाद कंटिन्यू करूंगा और ओके वाले बटन पे क्लिक कर दूंगा।
ठीक है, इतना कर दिया हूँ। अगर मुझे अभी पेंट को स्टार्ट करना है सिंपली तो मुझे क्या बटन प्रेस करना होगा, कंट्रोल अल्ट के साथ पी दबा दूंगा सिंपल से। बस जैसे ही पी को प्रेस करूंगा देखोगे कि पेंट यहाँ पे देख सकते हो स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, मैं फिर से बंद करता हूँ, चालू करता हूँ, कंट्रोल अल्ट के साथ पी को प्रेस करूँगा केवल यहाँ पे अभी, तो देख सकते हो कि पेंट यहाँ पे स्टार्ट हो हो चुका है। ठीक है, तो आपने क्या देखा, मैंने दो सॉफ्टवेयर को अभी शॉर्टकट की मदद से क्या किया, चालू किया। मैंने बताया था कि आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ how to create shortcut of any software. तो मैंने क्या क्या चालू किया, पेंट को चालू कर दिया, नोटपैड को चालू कर दिया। ठीक है, तो आप M S Word, Excel, PowerPoint जो भी सॉफ्टवेयर के लिए आप बनाना चाहते हो शॉर्टकट की, आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो। सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video. See you in the next video.